बिटु उठ जल्दी, इसकोल जाना है, उठाई इसको, बिटु को ममी उठाई इसको बिटु उठ, रोज रोज इसकोल जाने का मन नहीं करता है, आज इसकोल नहीं जाता हूं, छोड़ो हाँ हाँ तू तो रोज रोज जाता है रोज रोज है हफ़ते में दो दिन स्कूल जाता है कभी कुछ बहाना कभी कुछ बहाना जल्दी तैयार हो स्कूल जा जा स्कूल जा स्कूल क्या बहाना बनाऊं मेरे सर में बहुत तैज दर्द हो रहा है जैसे ही मेरा तो भाग यही खराब है मैं सोचता हूँ रोज स्कूल जाऊंगा इतनी पढ़ाई करूंगा इतनी पढ़ाई करूंगा दुनिया में आज तक किसी ने इतनी पढ़ाई नहीं की होगी पर क्या करूँ इस सरदर्द का और हाँ अगर आज मैं स्कूल गया तो मैं सरदर्द से मर जाऊंगा अब क्या करूं इस स्कूल नहीं जाना पड़ेगा फिर क्या करूं इस सरदर्द का सोजाता हूँ क्या पता सरदर्द ठीक हो जाए और हाँ स्कूल की छुट्टी का टाइम होगा तो मुझे उठा देना मुझे बाहर खेलने भी जाना है मुझे पागल समझता है मैं पागल हूँ बेटा स्कूल नहीं जाना है तो घर में पढ़ाई कर चल पढ़ाई कर रुख अभी मैं डंडा लेके आता हूँ आज मैं तुझे डंडे से मार मार के पढ़ाऊंगा मैं हूँ यम्राज यम्राज बिना दर्वाजा खोले अंदर कैसे आ गई मैं इस पूरे ब्रह्माण्ड में कहीं भी आ जा सकता हूँ मुझे कोई दर्वाजा रोक नहीं सकता मूर्ख मनुश मनुश मैं तो यहाँ अकेला हूँ कहाँ है मनुश अबै मूर्ख मैं हूँ यमराज मैं तेरी जान लेने आया हूँ जान? मेरी जान लेने आये हो तो बगल के घर में जाओ वहाँ रहती है मेरी जान उसका नाम है काजल बहुत अच्छी है ले जाओ ले जाओ चप पागल है क्या तू मैं हूँ यमराज समझ में नहीं आता यमराज हो तो क्या करूँ तालीब जाओ बजा देता हूँ ये लो आ देखो देखो यमराज आया है यमराज अरे मोर्क तू डर क्यों नहीं रहा है मैं तुझे मारने आया मारो, सब मारो, कभी मम्मी, कभी पापा, आप आगे हो, आप भी मारो, लो, लो, मारो, दो चार थपड मारो, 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 ये अकेले किस्से बात कर रहा है, बढ़ाई कर बोला, नोटंकी कर रहा है, देखो, यमराज अंकल आए है, कहा है यमराज, ये सामने मैं उनको दिखाई नहीं दूंगा मैं सिर्फ उनको दिखाई देता हूं जो मरने वाला होता है क्योंकि मैं हूँ यम्राज क्या हुआ यम्राज अंकल बोल रहे हैं जो मरने वाला होता है वो सिर्फ उसको ही दिखाई देता है मेरे बिट्टू को बचा लो बिट्टू के पापा, मेरे बिट्टू को बचा लो यह हमको बेकूफ बना रहा है अब तेरा बाप तुझे मारेगा यही बहाना है तेरी मौत का यही लिखा है तेरी किसमत में मैंने तुझे बोला पड़ाई कर यम्राज है, ये है, वो है, रुक, मैं तुझे बताता हूँ अरे पापा, नहीं, मुझे मत मारो, ये यम्राज अंकल की चाल है, अगर आप मुझे मारोगे, मैं मर जाओंगा मेरे बेटे क्या हुआ, क्या हुआ, मेरे बेटे को, ए बिट्टू, बिट्टू, उठ, उठ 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 तुझे कुछ नहीं हुआ उठ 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 बेटा हूँ यो मारा मेरे बिट्टू को ख़ड़े क्या हो डॉक्टर को बुलाओ मेरा बिट्टू मेरा बिट्टू अरे मम्मी मैं यहां हूँ तू मर चुका है तू अब कितना भी बोल उनको सुनाई नहीं देगा नाहीं तू उनको दिखाई देगा तू बिट्टू की आत्मा है वो देख तेरा म्रत शरीर पड़ा है अरे डॉक्टर आ गए क्या हुआ देखो क्या हुआ इसको डॉक्टर देखो मेरे बेटे को क्या हुआ देखो हाहा देखता हूँ यह तो मर गया है अ बिट्टा मेरा बिट्टू को क्या हुआ और यह यह तो मर चुका है जो एक बार मर गया वो फिर जिंदा नहीं हो सकता बहुत परेसान करता था लोगों को मैं तुझे नर्क लोग छोड़के आता हूँ मैं तो अभी छोटा बच्चा हूँ मुझे क्यों मारा क्यों कि तू हर किसी को परेसान करता है आज के बाद मैं अच्छा बच्चा बन कर दिखाऊंगा मैं किसी को परिशान नहीं करूँगा मम्मी पापा जो कहेंगे मैं वो करूँगा बहुत पढ़ाई करूँगा मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मैं मरना नहीं चाहता हूँ मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो मुझे छोड़ दो छोड़ दो अरे छोड़ दो मुझे छोड़ दो पागल हो गया है क्या मैं जिन्दा हूँ मैं सपना देख रहा था मैं जिन्दा हूँ मैं जिन्दा हूँ एक तो आधे दिन तक सोया रहता है उपर से पागली जैसी हरकत कर रहा है नहीं पिता जी मैं पहले जाना है और हाँ मेरी इस्कूल की किताबे निकाल कर विस्तर में रख देना मैं आज रात भर पड़ाई करूंगा आज बिप्टु इतना अच्छा कैसे हो गया कि अज़िए कि